गिंती की पुस्तक अध्याए 11 गिंती की पुस्तक अध्याए 11 इस्राइलियों का कुड़कुड़ाना और इसका दंडभोगना फिर वे लोग बुड़बुड़ाने और यहोवा के सुनते बुड़ा कहने लगे निदान यहोवा ने सुना और उसका कोप भड़क उठा और यहोवा की आग उनके मध में जल उठी और छावनी के एक किनारे से भस्म करने लगी तब लोग मुसा के पास आकर चिल लाए और मुसा ने यहोवा से प्राक्ना की तब वह आग बूज गई और उस स्थान का नाम तबेरा पड़ा क्योंकि यहोवा की आग उनमें जलूठी थी फिर जो मिली जुली भीड उनके साथ थी वह कामुकता करने लगी और इस्राइली भी फिर रोने और कहने लगे कि हमें मास खाने को कौन देगा हमें वे मच्छिया स्मरण है जो हम मिस्र में सेंत्मेंट खाया करते थे और वे खीरे और खरबुजे और गंदने और प्याज और लहसुन भी परन्तु अब हमारा जी घबरा गया है यहाँ पर इस मन्ना को छोड़ और कुछ भी देख नहीं पड़ता मन्ना तो धनिये के समान था और उसका रंगरूप मूती का सा था लोग इधर उधर जाकर उसे बटोरते और चक्की में पीसते वा ओखली में कूठते थे फिर तसले में पकाते और उसके फूलके बनाते थ और रात को जब छाउनी में उस पड़ती थी तब उसके साथ मन्ना भी गिरता था और मूसा ने सब घरानों के आदमियों को अपने अपने डेरे के द्वार पर रोते सुना और यहवा का कोप अत्यंत भणका और मूसा को भी बुरा मालूं हुआ तब मूसा ने यहवा से कहा तु अपने दास से यह बुरा व्यफार क्यों करता है और क्या कारण है कि मैंने तिरी दुष्टी में अनुगरह नहीं पाया कि तुने इन सब लोगों का भार मुझ पर डाला है क्या ये सब लोग मेरी ही कोख में पड़े थे क्या मही ने उनको उत्पन में किया जो तु मुझ से कहता है कि जैसे पिता दूद पीते बालक को अपनी गोद में उठाए फिरता है वैसे ही मैं इन लोगों को अपनी गोद में उठा कर उस देश में ले जाओ जिसके देने की शपत तुने उनके पुरोजों से खाई है मुझे इतना मास कहां से मिले कि इन सब लोगों को दूँ ये तो यह कहकर मेरे पास रो रहे हैं कि तू हमें मास खाने को दे मैं अकेला इन सब लोगों का भार नहीं समाल सकता क्योंकि यहां मेरी शक्ती के बाहर है और जो तुझे मेरे साथ यही व्यभार करना है तो मुझ पर तेरा इतना अनुग्रह हो कि तू मेरे प्रान एकदम ले ले जिससे मैं अपनी दुर्दशा न देखने पाओ यहवा ने मुसा से कहा इसराइली पुर्णियों में से सत्तर ऐसे पुरुष मेरे पास इकटे कर जिनको तु जानता है कि वे प्रजा के पुर्णिये और उनके सरदार है और मिलाप वाले तंबु के पास ले आ कि वे तेरे साथ यहां खड़े हो तब मैं उतर कर तुझ से वहा बाते करूंगा और जो आत्मा तुझ में है उसमें से कुछ लेकर उनमें समाओंगा और वे इन लोगों का भार तेरे संग उठाए रहेंगे और तुझे उसको अकेले उठाना नव पड़ेगा और लोगों से कहा कल के लिए अपने आपको पवित्र करो तब तुम्हें मास खाने को मिलेगा क्योंकि तुम यहवा के सुनते हुए यहां कहां कहकर रो रहे हो कि हम मास खाने को कौन देगा हमें मास खाने को कौन देगा हम मिस्रही में भले थे सो यहवा तुमको मास खाने को देगा और तुम खाना फिर तुम एक दिन वा दो दिन वा पाच वा दस वा तुम्हारे नत्नों से निकलने न लगे और तुमको उससे ग्रुणा न हो जाए क्योंकि तुम लोगों ने यहवा को जो तुम्हारे मध्य में है तुछ जाना है और उसके सामने यह कह कर रोए हो कि हम मिश्र से क्यों निकलाए फिर मुशा ने कहा जिन लोगों के बीच में मैं हूँ उनमें से 6,02 प्यादे ही है और तुने कहा है कि मैं उन्हें इतना मास दूँगा कि वे महिने भर उसे खाते रहेंगी क्या वे सब भेड बकरी गाइबयल उनके लिए मारे जाये कि उनको मास मिले वा क्या समुदर की सब मचलिया उनके लिए इकटी की जाये कि उनको मास मिले यहवा ने मुसा से कहा क्या यहवा का हाथ छोटा हो गया है अब तु देखेगा कि मेरा वच्चन जो मैंने तुछ से कहा है वहां पूरा होता है कि नहीं तब मुसा ने बाहर जाकर प्रजा के लोगों को यहवा की बाते कह सुनाई और उनके पूर्णियों में से सत्तर पूरुष इकटे करके तंबू के चारो ओर खड़े किये तब यहवा बादल में होकर उत्रा और उसने मुसा से बाते की और जो आत्मा उसमें थी उसमें से लेक पर उन सत्तर पुरुनियों में समवा दिया और जब वह आत्मा उनमें आई तब वे नबुवत करने लगे परंतु फिर और कभी न की परंतु दो मनुष्व छावनी में रह गये थे जिनमें से एक का नाम एलदाद और दुसरे का मेदाद था उनमें भी आत्मा आई ये भी उ नबुवत करने लगे तब किसी जवान ने दवड कर मुशा को बतलाया कि इलदाद और मेदाद छावनी में नबुवत कर रहे हैं तब नून का पुत्र यहोशु जो मुशा का तहलुआ और उसके चुने हुए वीरो में से था उसने मुशा से कहा है मेरे स्वामी मुशा उन नबी होते और यहोवा अपना आत्मा उन सभों में समवा देते तब फिर मुशा इस्रायल के पुर्णियों समेत छावने में चला गया तब यहोवा की ओर से एक बड़ी आंधिया आई और वह समुद्र से बटेरे उड़ा के छावनी पर और उसके चारों ओर इतनी ले आए कि वे इधर उधर एक दिन के मारग तक भूमी पर दो हाथ के लगभग उचे तक छा गये और लोगों ने उठकर उस दिन भर और राद भर और दुसरे दिन भी दिन भर बटोरों को बटोरते रहे जिसने कम से कम बटोरा उसने दस होमेर बटोरा और उन्होंने उन्हें ही में था और वे उसे खाने न पाये थे कि यहोवा का कोप उन पर भड़क उठा और उसने उनको बहुत बड़ी मार से मारा और उस स्थान का नाम किबरोधत्तावा पड़ा क्योंकि जिन लोगों ने कामुक्ता की थी उनको वहां मिट्टी दी गई फिर इस्राइली किबरोधत्तावा से प्रस्तान करके हसे रोध में पहुँचे और वही रहे